आकाशवाणी भोपाल से प्रस्तुत है प्रादेशिक समाचार। नमस्कार, समाचारों के साथ मैं संयुक्ता बनर्जी। पहले मुख्य समाचार। प्रदेश के कई जिलों में बाढ़ के हालात, भिंड में मदद के लिए बुलाई सेना। राज्यपाल लालजी टंडन ने कहा कि विश्वविद्यालयों की Naac Grading के लिए प्रयास करना कुलपतियों का उत्तरदायित्व। अभियंता दिवस पर प्रदेश में हुए अनेक कार्यक्रम, उपराष्ट्रपति और प्रधानमंत्री ने दी शुभकामनाएँ। और अखिल भारतीय व्यापारी परिसंघ ने कहा, सरकार एक बार इस्तेमाल किए जाने वाले प्लास्टिक के उपयोग को बंद करने के बारे में फैले भ्रमों को करे दूर। अब समाचार विस्तार से। सबसे पहले बात मौसम की। प्रदेश में लगातार बारिश का दौर जारी है। भिंड जिले में चंबल नदी उफान पर है, जिसके कारण नदी किनारे बसे जिले के अटेर क्षेत्र के आठ गाँव टापू बन गए हैं, जबकि ग्यारह गाँवों में हाई अलर्ट जारी कर दिया गया है। जिला प्रशासन ने बाढ़ में फंसे छह गाँव के ग्रामीणों के रेस्क्यू के लिए सेना बुलाई है। भिंड के कलेक्टर छोटे सिंह ने बताया है कि स्थिति पर नजर रखी जा रही है। वहीं हमारे आगरमालवा संवाददाता ने बताया कि बाढ़ के बाद हालात अब सुधरने लगे हैं।
जिले की कंठाल नदी का पानी सोयतकला नगरीय क्षेत्र में भर जाने से घरों में फंसे हुए सैकड़ों लोगों को प्रशासन, पुलिस, होमगार्ड के जवान व नगरीय निकाय के कर्मचारियों द्वारा निकालकर सुरक्षित स्थानों पर पहुँचाया गया था। कलेक्टर संजय कुमार ने बताया कि आज बारिश में कमी आने तथा सोयत नगर में लोगों के घरों में भरा हुआ पानी निकलने के बाद लोग अपने घरों पर वापस लौटने लगे हैं। आगर मालवा से मैं महेश शर्मा।
उधर मंदसौर में बाढ़ के हालात अभी भी कायम हैं। शहर की कई निचली बस्तियों में पानी भरा हुआ है। बाढ़ प्रभावित हजारों लोग अभी भी राहत शिविरों में हैं। लगातार बारिश के बाद गांधी सागर बाँध के सभी 19 गेट खोल दिए गए थे, जिसके चलते शहर में बाढ़ के हालात बन गए थे। वहीं हमारे नीमच संवाददाता ने बताया कि जिले में पिछले तीन दिनों से लगातार जारी बारिश से आम जनजीवन, आवागमन और कामकाज अस्त व्यस्त हो गया है।
लगातार बारिश के कारण नीमच जिला मुख्यालय से नीमच सिंगोली, नीमच जीरन, नीमच रामपुरा का सड़क संपर्क टूट गया है। सबसे ज्यादा खराब स्थिति गांधी सागर बाँध के पानी के विस्तार के कारण रामपुरा तथा आसपास के गाँवों की हुई है और पूरे रामपुरा के मुख्य बाजार में नाव चलाने की स्थिति बन गई है। गांधी सागर के दोनों तरफ आवाजाही बंद कर दी गई है। नीमच से मैं दिनेश प्रजापति।
रतलाम, रायसेन, श्योपुर, विदिशा सहित कई जिलों में नदियों के उफान पर रहने के कारण बाढ़ जैसे हालात बने हुए हैं। वहीं मुख्यमंत्री कमलनाथ ने कहा कि संकट की इस घड़ी में सरकार प्रभावित परिवारों के साथ मुस्तैदी से खड़ी है।
कांग्रेस के वरिष्ठ नेता ज्योतिरादित्य सिंधिया ने कहा है कि मंदसौर और नीमच में अभी भी बाढ़ से भयावह हालात बने हुए हैं। उन्होंने राज्य सरकार से आग्रह किया कि प्रभावित क्षेत्रों में चल रहे राहत और बचाव कार्य में तेजी लाई जाए और प्रभावित किसानों को मुआवजा राशि दिलाई जाए। उधर पूर्व मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने आज कुछ गांवों का दौरा किया। उन्होंने चेतावनी दी है कि 21 सितंबर तक सरकार ने राहत राशि नहीं दी तो 22 सितंबर को वे फसलों के साथ सड़कों पर उतरेंगे। राज्यपाल लालजी टंडन ने कहा है कि विश्वविद्यालयों की Naac Grading के लिए प्रयास करना कुलपतियों का उत्तरदायित्व है। कुलपतियों को शैक्षणिक गुणवत्ता को बेहतर बनाने, समयानुसार नए प्रयोग और शोध करने, रिक्त पदों की पूर्ति, शैक्षणिक कैलेंडर लागू करने, विद्यार्थियों को रोजगार परक उच्चतम ज्ञान देने और बुनियादी सुविधाएँ जुटाने के लिए जवाबदारी के साथ कठोर और नवाचारी कार्य करने होंगे। श्री टंडन आज राजभवन में उच्च शिक्षा उन्नयन प्रयासों की श्रृंखला में मध्यप्रदेश के उच्च शिक्षण संस्थाओं की Naac Grading का सूत्रपात कार्यशाला को संबोधित कर रहे थे। ये समाचार आप आकाशवाणी भोपाल से सुन रहे हैं। हमारे समाचारों को अब आप कभी भी और कहीं भी अपनी सुविधा के अनुसार सुन सकते हैं। ये समाचार बुलेटिन यूट्यूब, ट्विटर और फेसबुक पर AIR news Bhopal page पर सुने जा सकते हैं। इसके अलावा आप हमारी website news on A I R dot N I C dot I N पर अथवा AIR news app पर भी समाचार सुन सकते हैं। आज अभियंता दिवस है। ये दिवस भारत रत्न एम विश्वेश्वरैया के जन्मदिवस के अवसर पर मनाया जाता है। उपराष्ट्रपति एम वेंकैया नायडू और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने आज अभियंता दिवस पर इंजीनियरों को बधाई दी है। उपराष्ट्रपति ने कहा कि एम विश्वेश्वरैया एक दूरदृष्टा सिविल अभियंता थे, जिन्होंने बांधों के माध्यम से भारत के जल स्रोतों का इस्तेमाल किया। अपने ट्वीट संदेश में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कहा कि अभियंता लगन और दृढ़ निश्चय के पर्याय हैं। मानवीय प्रगति उनके उत्साहपूर्ण नवाचार के बिना अधूरी है। राज्यपाल लालजी टंडन ने अभियंता दिवस पर अपने शुभकामना संदेश में कहा कि ये दिन उन सभी अभियंताओं को समर्पित है, जिन्होंने अपने महान विचारों और नवाचारों के साथ पूरी दुनिया को बदल दिया। इस अवसर पर प्रदेश भर में विभिन्न कार्यक्रम आयोजित किए गए। अखिल भारतीय व्यापारी परिसंघ कैट ने केंद्रीय वन और पर्यावरण मंत्री प्रकाश जावड़ेकर से एक बार इस्तेमाल किए जाने वाले प्लास्टिक के उपयोग को बंद करने के बारे में फैले भ्रमों को दूर करने का अनुरोध किया है। कैट ने आज एक पत्र लिखकर कहा है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के सिंगल यूज प्लास्टिक के उपयोग पर रोक लगाने के आह्वान के बाद व्यापार और उद्योग जगत में कई तरह के भ्रम बने हुए हैं। परिसंघ ने अनुरोध किया है कि पर्यावरण मंत्रालय को इस बारे में जरूरी दिशा निर्देश तुरंत जारी करना चाहिए, जिससे व्यापार एवं उद्योग जगत उसी के अनुरूप अपनी तैयारी कर सके। और अब बात अच्छी खबर की। आप हर रविवार रूबरू होते हैं अच्छी खबर से, जिसमें हम प्रदेश के किसी भी इलाके की उस खबर से आपको वाबस्ता कराते हैं जो सकारात्मक है और समाज को दिशा देने में मददगार हो सकती है। आज के अंक में आप जानेंगे जबलपुर में घर घर से कचरा उठाने और सफाई से जुड़े वाहनों की निगरानी के लिए ली जा रही तकनीकी मदद के बारे में। पेश है एक रिपोर्ट।
स्वच्छता को लेकर प्रदेश में मानो मुकाबला चल रहा है और हर शहर नए प्रयासों के जरिए सफाई को बढ़ावा देने में जुटा है। अब तकनीकी सहयोग से भी इस मुहिम को नई गति मिली है। जबलपुर प्रदेश का पहला ऐसा शहर है जहां आरएफआईडी यानी रेडियो फ्रीक्वेंसी आइडेंटिफिकेशन के माध्यम से घर घर से कचरा इकट्ठा करने की निगरानी की जा रही है। आरएफआईडी सिस्टम की जानकारी देते हुए स्मार्ट सिटी परियोजना के डायरेक्टर संजय तिवारी ने बताया कि
अभी जो आरएफआईडी टैग जबलपुर शहर में लगाए गए हैं, निश्चित तौर पर उनका काम डोर टू डोर कचरा कलेक्शन की मॉनिटरिंग का था। जब कचरे वाला घर तक आएगा तो एक वो रीडर लिया होता है, उस रीडर को वह उस चिप में छुलाता है तो इसका मतलब ये निकलता है कि उसने इस घर से कचरा कलेक्शन संग्रहण कर लिया है। पर जबलपुर शहर में लगभग दो लाख दस हजार घरों तक हम लोग ये आरएफआईडी टैग लगा चुके हैं।
वहीं परियोजना के प्रशासनिक अधिकारी रवि राव ने बताया कि जल्द ही जिस घर से कचरा उठेगा उस घर के मालिक के मोबाइल पर मैसेज भी आएगा।
जबलपुर शहर में कचरे वाली गाड़ियों में व्हीकल ट्रैकिंग सिस्टम भी लगाया गया है और कमांड एंड कंट्रोल की स्थापना की गई, जिसके तहत सुबह वेस्ट पिकर अपने साथ आरएफआईडी रीडर लेकर जाते हैं और कचरा कलेक्ट करते ही आरएफआईडी टैग को आरएफआईडी रीडर से टच किया जाता है, जिसके through command and control centre से यह पता लगा लिया जाता है या ऐसा कहें कि पता चल जाता है कि घर से कचरा उठा लिया गया है।
शहर में सफाई की इस नई व्यवस्था से आम लोग भी खुश हैं। यहाँ की रहवासी प्रेरणा ने बताया कि
स्मार्ट सिटी के तहत नगर निगम द्वारा डोर टू डोर कचरा कलेक्शन की जो व्यवस्था की गई है वह काफी स्मार्ट व्यवस्था है, जिसके तहत लोगों में स्वच्छता के प्रति जागरूकता आई है और अपने घर का जो कचरा है वो यहाँ वहाँ नहीं फेंकते हैं।
जबलपुर नगर निगम की ये पहल सराहनीय है। अब बस जरूरत है दूसरे शहरों को जबलपुर नगर निगम से सीख लेकर आगे बढ़ने की, ताकि पूरा प्रदेश सफाई के मामले में अव्वल आ सके। अच्छी खबर के लिए जबलपुर से सुरभि तिवारी के साथ भोपाल से मैं दीपा सिंह।
और अब कुछ समाचार संक्षेप में। भारतीय लोक सेवा प्रसारक दूरदर्शन को आज साठ साल पूरे हो गए। उन्नीस सौ उनसठ में इसकी शुरुआत हुई थी। प्रदेश के एक सौ सैंतालीस हज यात्री आज हज यात्रा पूरी कर वापस लौटे। राजा भोज विमानतल पर इन सभी का स्वागत किया गया। भारतीय किसान संघ ने कल सोमवार को प्रदेश भर में प्रदर्शन का ऐलान किया है। संघ हर जिले में प्रधानमंत्री और मुख्यमंत्री के नाम पर कलेक्टर को ज्ञापन सौंपेंगे। राजधानी भोपाल में 22 सितंबर को मध्यप्रदेश हिन्दी साहित्य सम्मेलन का आयोजन किया जा रहा है। इसमें भगवत रावत और उनका समय विषय पर कवि नरेन्द्र जैन मुख्य वक्ता होंगे। अनूपपुर जिले में 18 से 28 सितंबर के बीच घर घर जाकर पात्रता पर्चीधारियों का सत्यापन किया जाएगा। इसके लिए जिला कलेक्टर ने जाँच दल गठित किए हैं। और नगर निगम भोपाल सोमवार से बोट क्लब और कालीघाट पर नावों का पंजीयन कार्य शुरू करेगा। खटलापुरा नाव दुर्घटना के बाद नगर निगम ने यह कदम उठाया है। अंत में बुलेटिन के मुख्य समाचार एक बार फिर।
प्रदेश के कई जिलों में बाढ़ के हालात, भिंड में मदद के लिए बुलाई सेना। राज्यपाल लालजी टंडन ने कहा कि विश्वविद्यालयों की Naac Grading के लिए प्रयास करना कुलपतियों का उत्तरदायित्व। अभियंता दिवस पर प्रदेश में हुए अनेक कार्यक्रम, उपराष्ट्रपति और प्रधानमंत्री ने दी शुभकामनाएँ। और अखिल भारतीय व्यापारी परिसंघ ने कहा, सरकार एक बार इस्तेमाल किए जाने वाले प्लास्टिक के उपयोग को बंद करने के बारे में फैले भ्रमों को करे दूर। इस बुलेटिन में इतना ही। आकाशवाणी भोपाल से अगला प्रादेशिक समाचार बुलेटिन सुनिए कल सुबह सात बजकर पांच मिनट पर। नमस्कार।